दिल्ली के मुख्यमंत्री arvind kejriwal हाल ही में जेल से रिहा हो गए हैं। सुप्रीम कोर्ट के वरिष्ठ वकील और सांसद abhishek manu singhvi से अब अचानक मुलाकात करने पहुँचे हैं। जी हाँ, आपको बता दें कि दिल्ली के मुख्यमंत्री arvind kejriwal जब से जेल से रिहा हुए तब से ही लगातार abhishek manu singhvi का भी नाम सुर्खियों में बना हुआ है। abhishek manu singhvi के घर उनसे मुलाकात करने arvind kejriwal और उनकी पत्नी सुनीता kejriwal पहुँचे। इस मुलाकात के दौरान सीएम kejriwal ने abhishek manu singhvi को धन्यवाद दिया। इसी बीच अब तमाम बड़ी खबरें आ रही हैं कि arvind kejriwal दो दिनों के बाद अपनी सीएम गद्दी से इस्तीफा दे सकते हैं। जी हाँ, आपको बता दें कि arvind kejriwal ने सीएम गद्दी छोड़ने का बड़ा ऐलान कर दिया है और ये ऐलान इस बीच हुआ है जब दिल्ली में विधानसभा चुनाव होने जा रहे हैं। abhishek manu singhvi से kejriwal और आम आदमी पार्टी के नेताओं की मुलाकात होना लगातार अब इस मुद्दे पर कयास लगाए जा रहे हैं कि abhishek manu singhvi को arvind kejriwal पार्टी में कोई बड़ा पद ऑफर कर सकते हैं। आम आदमी पार्टी ने social media एक्स पर लिखा कि तानाशाह की तमाम साजिशों से लड़ने में दिल्ली सीएम की कानूनी मदद करने वाले देश के वरिष्ठतम वकील abhishek manu singhvi जी से आज arvind kejriwal और उनकी धर्मपत्नी सुनीता kejriwal ने उनके आवास पर मुलाकात की है। सुप्रीम कोर्ट के वरिष्ठ वकील abhishek manu singhvi से मुलाकात से पहले दिल्ली के मुख्यमंत्री arvind kejriwal शनिवार को कन्नॉट प्लेस के स्थित हनुमान मंदिर पहुँचे थे। social media एक्स पर लिखा था कि आज अपनी धर्मपत्नी सुनीता kejriwal जी और अन्य साथियों के साथ कन्नॉट प्लेस स्थित प्राचीन हनुमान मंदिर पहुँचा हूँ और हनुमान जी का पूजना अर्चना करने पर आशीर्वाद प्राप्त कर रहा हूँ। आगे लिखते नजर आए कि अन्याय के खिलाफ इस संघर्ष में हनुमान जी का आशीर्वाद सदा हमारे ऊपर बना रहेगा। प्रभु से सभी की सुख समृद्धि की प्रार्थना करता हूँ। आपको बता दें कि मुख्यमंत्री arvind kejriwal का यूँ सीएम पद से इस्तीफा देना और उन्हीं के साथ साथ लगातार तमाम नेताओं और मंत्रियों का सुर्खियों में आना और abhishek manu singhvi से मुलाकात करना, तमाम ऐसे मुद्दों को इस वक्त दर्शाता नजर आ रहा है कि अगर arvind kejriwal सीएम गद्दी छोड़ देंगे तो आखिर दिल्ली में आपातकालीन स्थिति के लिए यानी विधानसभा चुनाव से पहले आखिर सीएम की गद्दी पर कौन विराजमान होगा, आखिर आपातकालीन मुख्यमंत्री कौन बनता नजर आएगा। abhishek manu singhvi से इसी बीच मुलाकात करना तमाम बड़े मुद्दों को लगातार दर्शा रहा है।